ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं करक राशी वालो हो जाओ तेयार क्योंकि अब आपको भगवान विश्णुजी कैसिरवस से एक जुलाई से 31 जुलाई याने की जुलाई 2023 के महीने में मिलने वाली हैं बहुत बड़ी खुसकबरी जा दोस्तो आपको बता दें भगवान विश्णुजी कैसिरवस से एक जुलाई से 31 जुलाई याने की जुलाई महा में बन रहें गुरुपुष अमरत योग में आपको पांच सुब समाचार और बड़ा सरप्राइज मिलेगा भगवान विश् जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों बे बड़ी खुसकबरियां कौन-कौनची है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंतरता कवश्य बने रहें और अंतरतक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें को कि यह वीडिय जिससे भगवान विश्णुझी का अशिरवाद आपको शीदेबराप्त हो सके तो चले दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा भगवान विश्णुझी का अशिरवाद से आपकी राशीवालों के लिए एक जुलाई से 31 जुलाई यानि की जुलाई 2023 के महीने का यह मह दोस्तो यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्छा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घ उस्तो यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतीश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसाय धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेश पृतिभा को जागरित करने में समय व्यतीत होगा विसेश कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का और आशिरवाद आप पर सदेब बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तों अपने उसुलों वे सिद्धांतों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तों यह समय अपनी समझबूज वे बु पुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कारों को योजना बद तरीके से करना आपको विशेश सफल तप्रदान करेगा घर में मित्रों या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य आपसे मेल जोल का लुप्त उठ हैंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वजह से किसी बाहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिए कि कोई अपना ही नजिदी की मित्र दोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविश्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह सम किसी नजिदी की मित्र की नकारात्मक गतिविदी से आपको आघात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तों कभी कभी किसी विसेस विसे को गहराई से जानने की इक्षा आपको अपने लक्षे से भटका सकत हैं परन्तु जादा आत्मक केंद्रित होने से इसका नकारात्मक असर आपके व्यक्तिगत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सयमित बना कर रखना आपक मंद मधुर बना कर रखें क्योंकि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विध्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विध्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रक प्रस्ततियां और अधिक बिगड़ सकती हैं कानुनी काम में भी आप ना उल्जें साफधान रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पत्नी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परंतु समय रहते आप नकारत्मक प्रस्ततियों को काबू में पा ले विवा संबंदित कारों में व्यस्तता भी बनी रहेगी दोस्तो साथ साथ अत्यादिक व्यस्तता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परंतु जीवन साती का सयोग परिवारिक वाता वरन को उचित बना कर रखेगा पती पत्नी के आपसी संबंद अगर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वैवेशाइक कार्रे अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से सम्मंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुंच सकता है दोस्तों कारे छेत्र में किसी विशेश व्यक्ति से मुलाकात आपकी तरक्की वेजीत के लिए साहिक रहेगी नौकरी में अपने टार्गेट को पाने में आपको कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तों किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवस्से विचार वि को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहर्य पूर्वक अपने अन्य कारों के प्रती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्थ होगी नौकरी में प्रमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तों यह समय कार्य चेत्र में कार आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविदियों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं साफधान रहें दोस्तों साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल संबंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफे कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परन्तु हर काम में पेपर संबंदित कारों को पूरी तरह व्यवस्तित रखना आपके लिए अति आव अपने काम के क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसंका बन रही है दोस्तों साथी साथ यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती है तरल प्रधार्तों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती है प्रकर्तिक चीजों को अधिक से अधिक सेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा